हाई फ्रेंट्स वेलकम बैक तू उनित नॉम्बर 2 स्टांडर 12 एना रिदिंग कॉंप्रिहेंशन पार्ट मां आप सर्वेनू स्वालप करूछु तो युनित 2 नो रिद वन अन्फरगेचेबल वाल दिस्नी एना एक रिदिंग कॉंप्रिहेंशन आउदान साथे वीडियो न आपने पुछाए पैरेग्राफ और एक्षेक्ट एउण न थी आखी पुछाए पैरेग्राफ और एक्षेक्ट एउण न थी आखी जे युनित छे आखा युनित माथी गमेते आपनो जे एक्षेक्ट छे एलाई शके आने ये पुछी शके पोयम मापन गमेते स्टांज्या आपनी सामे एर जु करवा मावी होए तो आपने वाद करिये रिदिंग कॉंप्रिहेंशन फर्स्ट वी स्टार्ट विद आपने शरुवात मावा पांच आपने एक्षेक्ट आपया होए छे रिद फॉलेइंग एक्षेक्ट एंड आंसर दे क्वेस्टन गिवन विदो यह में वधारे आंसर आपक्वेस्टन मुख्या छे एक्जाम मा मात्र एक एक्षेक्ट नी नीचे बे-बे तमने प्रस्णो जो यह आए एक्षेक्ट एपल ओर्चाड एंड विपिंग विलोज वित्रो पहलू तो एक्षेक्ट माची आने आपने कबर पडवी जोए पहला एक वकत आपने बहुँ डीटेल माँ आने माची लएशो तो वॉल्ट, स्केच, फस्ट एनिमल्स, वॉल्ट नू नामावे आपने खवर पड़े के भी पाड़ छे वॉल्ट, अनफर्गेटेबल वॉल्ट डीजनी वित्रो हाल आपनी पासे एक ब्या यूनिट छे जियारे आपकू वर्स आपने काम करीशो त्यारे तमारे तो दस यूनिट माँ थी पसंद करवानों छे त्वा याद करवानों छे क आपेरेगराफ, अत्वा, आ एक्स्टेक्टं कई यूनिट नों छे अनने येमां कई माही ती आपकेली पासे तो प्रतहम टेक्नीक हे चे कि पर्याव पेरेगराफ आपने माची लिये शांती थी अनने माची आपची शांती थी प्नापत प्रस्णोंने vOizar हाल माची वान तमारा आंसर्स जरूरी चेंजिस साथे यह जो आवतु है तो आपने मुखी शक्ये ना आवतु है तो जे पुछयो चे प्रस्ना एना मुझब आपना आंसर आपने लखी शक्ये तो एवा केटला नमुना ना क्वेशन्स हिए आपने जुए लेस्ट बिगिन विद फर्स्स्वेशन वे डिट व्ल्ट सक्ये फर्स्स एनिमल्स वेर निट्रो प्रस्ना ने बराबर समझ्वानी आपने कोशिश करिये अपन सव प्रतम पेपर ले यहने आनों आंसर लखी शक्यो चो थोड़ो वीडियो पो आइडिया आवे कि यस आपने करी शक्येसे बें अब से लिम संनल से ने descendants a डीये वहार मीत्रों किष्ट लगी विदियार थे Fields फॉस्ट यह सब्सकेश अनिमाल्स सब्सक्राइप पॉपर यह रस छोग अनिम रीदिंग कॉप्र true के पेरेग्राफिन ने बराबर समझ have यह पच्किया अपना अंसर है और सफिक करिये आप जो ही शको चो दे एपल ओर्चाड एंड विपिंग विलोव एट अवर ओल्ड फार्म वेर के जियां वॉल्ट स्केच्च टीस्ट फर्स अनिमल्स तो अवे तमने खबर पड़ी शेक्खे क्या ये फर्स्ट अनिमल्स पोताना स्केच करता तो दोरता तो ओल्ड फार्म is the exact answer तो जवाब आपनों आथ के लख्या आपने वॉल्ट स्केच्च टीस्ट वाड़ो प्रस्टा से ये बुथकार नों प्रस्टा से वह आपना ख्यालावे तो करतानी साथे बुथकार नों क्रिया पद मुखवानू है ये वॉल्ट स्केच्च टीस फर्स नेक्स्ट वन हुववज माइक हुवज माइक तो कभी कौन था माइक हुवज माइक तो आप जो ही शको छो है यां अंकल माइक फूज अंकल बस एकलो तमारो जवाब लखो ये तले कौन से ये आपने ये ओड़ खान बतावी शेक्ये तो माइक वोज वॉल्ट एन्ड एकलो वोल्ट अंकल लख्यू है तो आउन्ड तमारो जवाब से गत से चाहिए माईक चो ये वोल्ट जिना व से पात जवाब ऑने ब्रदर रोए ये बनेना अंकल आता तो माइक वयान भोउस अंकल आका पने आपार जवाब जैवाब अने एनी जेगे हो कुछ ही हो है के भी what was Mike, शू हता, तो आप जो ही शको छो ही या, तो Mr. Mike और Uncle Mike was an engineer, ए एंजिनियर हता. Okay, let's move to the third question, what did Walt use to sketch, what ए शू sketch करता, तो अवे आपने खबर से के सेनो sketch बना हुए हमने पसंद दतू हता, कया sketch बनावता, शू sketch करता, तो Walt use to sketch animals, या naturally answer तम ने मलाईद गेल होचे, के भी ए animal sketch करता, fourth one, what did they hear in the night, पी रातरे शू सांबरता, what did they hear, तो गणिवार सिधे सिधो जवाब मले, here the hunting whistle of a train, और of a locomotive, तो कई शक्ये, they heard the whistle of the locomotive passing in the night, रातरे जे पसार ततू एंजीन अथू गाडी ना, एंजीन ना जे विसल, चे विसलो ए सांबरता, अने आपने पाठमा अथवा यूनित मा जानी होशे कि अंकल माई के especially, विसले चोक्राव माटे वगाड़ता, what was one of the first attractions at Disneyland, Disneyland मा जे attraction मुक्वा मा आवे लाए, मा थी शरुवातना attraction मानू एक पॉन आतो, अथवा कई वतो, तो एनो पण आप लोकेट आंसर यहां करी शको जो, an old-fashioned train, that is the real answer, तो ए यह यहां से, an old-fashioned train was one of the first attractions at Disneyland, तो मित्रो आप पाँच आंसर आप compare कर जो, जरूर पड़े तेया वीडियो पॉस करियाने आपने आंसर, लखी शकियाने, पस यहांनो आंसर आप चेक करी शको जो, Now next is our poem, Here is a stanza from Shepard Shept, Read the stanza and give answers of the following questions, इत्रो परीक्षाम आवी बे stanza आपने पुछावा नीचे, प्रथम जे stanza चे एनी नीचे त्रण प्रस्णो, बिजी stanza चे एनी नीचे बे प्रस्णो आपने पुछावा नीचे, So here is the stanza, In days gone by I used to be a potter, Who would fill his fingers, mold the yielding clay, To patterns on his wheels, तो मित्रो तरत याद आवे के भी Shepard Shepard जे पोयम से एनी या stanza लेवा मा आवेली से, शरू करिये प्रस्णो, Let's begin with the first question, मित्रो थोडा पोयम मा वदारे क्यारफुल रेवू पर से, आने एना आंसर कारन के जाते mostly आपड़े लगवाना था से, What was the poet in the past? What was he in the past? आपनों आंसर चे आपेली स्थान जाने अनुरूख वो जोई है, तो यहाँ आप जोई शको छो के in days gone by, days gone by means in the past, आवा similar meaning तमने आपेला होए या, जे exact शब्द चे ना आपता, कोई आनो similar meaning अत्वा similar कोई वर्ड तमने प्रस्णामा पूछे होए, तो the poet was a potter in the past, कभी शू हता, potter हता, okay, next one, the poet has stopped to be gap and has learned to be, once again it's a gap, stop, कभी शू बनता अटकी गया अने शू बनता शिखी गया, यह यह बे आपने शिखवानों चे, अतने मुखवानों चे, मित्रो आपने जे similar meaning लिदा है, मां seize no मतलब था है stop, तो शू बनता अटकी गया, तो I have seized to be the potter, पहला मां आपनों answer potter, अने have learned to be the clay, potter बनवानों यहमने बन करिया, stop अटकी गया अने शू बनता शिख्या, clay, clay अटले जे माटी जे यह बनता शिख्या, next one, what would the potter's fingers mold, mold करू, shape करू, आकार आपको, तो यहमनी अंगडियों जे जे potter नी, शेने आकार आपती, अथो शू आकार आपती, तो आप जानों चो के mold the yielding clay, the potter's fingers would mold the clay, clay एकले माटी ने यहमनी जे अंगडियों जे यह अंगडियों आकार आपती, next one, why has the pride died away, why has the pride died away, pride एकले जे यहमने अभीमान अतुए, गुरव अतु, के हुँज सुंदर्मजानम माटी ने आकार आपी शको, जो मारी आंगडियों माए यह ताकाच्छे, यह pride अथो यहमनी अभीमान अतुए, के विरिते चालिव गयू, अथवा मृत्यू पामियू, चालिव गयू यहमू, तो यहनू शू कारान अतुए, यहमने शू प्राप्त कर्यू, तो यह आपे यहां आंसर लोकेट कर्वानों चे, through the wisdom, तो the pride has died away, because the porter has got wisdom, कानके यहमने गनान थयू, के भी माटी माएवी ताका चे, के यहने धारी है, यहमनी आगडियो माए ताका नथी, तो यहमनू गहुराव त्यारे चालिव गयू, जयारे यहमने आ गनान थयू, तो because the porter has got the wisdom, and the last question, on what would the clay be pattern, पी जया खले से माटी से शेना आओ पर यहने घड़वा माँ थी, तो यहने आकार अपवा माँ आप तो, यहने design करवा माँ थी, तो आप जानों चो के on his wheels, तो the clay would be pattern on wheels, wheels यहले आपने आपनी बाशा में यहने चाकडों कई यह गया शे, ये वीलू परेने माटीने आकार, मुकीने आफ़ामाँ तो आपना साचा अंसर चे, मित्रों यहां बे एक एक स्टेक्ट अने एक स्टांजाव परती, थोड़िक समझवानी अने थोड़ुक समझावानी आपने कोशिश करी के के विरिते आपने हारीदिंग कॉम्प्रियंशन काम करवानों चे, मित्रों यहां मानी नथी लेवानों के सिधे जिधा आंसर आपने लखे दिये, ये साचा होए, थोड़िक मैनद करी आने बहु समझी आने आंसर साप लगजो, के जे थी करीने परिक्षामाँ खुब सारो स्कोर आपने करी शक्ये, आप खना बदा एक चावनाचे, जेनू रीडिंग कॉंप्रियेंशन आपे करवानाचे, तो हाशा राकिये के आप बनने वीडियो आपने खुब यूस्पूल था हाशे, और तमारी प्रिपेरेशन मां खुब मदद रूप था शे, मित्रों आपने खुब गमिम होए, तो चोक्कस आपना मित् सब्सक्राइब यूनित्री माठे, स्टे चुन.